वाई यहर वीडियो में आप कुछ देखके जाओ या ना जाओ लेकिन आप यह ज़रू देखके जाना कि यह Apple Watch किस तरीके से अपने iPhone से connect होती है चाँ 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 Apple का यह कहना है कि हमने यह Watch specially उन लोगों के लिए बनाई है जो Adventures में जाते है या फिर Outdoors में Athlete है Don't worry अगर आप एक Athlete या फिर Adventure पे नहीं जाते हो तो यह है Apple Watch Ultra सब कुछ बताऊँगा इस छोटी सी वीडियो में तो यहाँ पे हमें तीन बैंड्स देखने को मिल जाते है Alpine Loop, Trail Loop और Ocean Band Box को Open करने पे जैसे मैंने बताया पूरा की पूरा Adventurous लुक हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है सबसे पिले यह जो Watch है यह है Alpine Loop Band वाली और यह है हमारी Apple Watch Ultra और यहाँ पे हमें मिल जाता है Type-C Charger इसके अलावा Box में और कुछ भी नहीं है जो कि Apple की पुरानी आदत है कोई नहीं मरना तेरे को डर नहीं लगता अब यहाँ पे अगर हम Body की बात करें तो Sides में हमें Titanium देखने को मिल जाता है नीचे हमें Ceramic Coated मिल जाता है और यहाँ पे हमें Sapphire Crystal Glass देखने को मिल जाता है और यहाँ पे मैं बता दू कि जो Glass है वो इस Titanium के अंदर है मतलब नीचे अगर गिर विर गई तो Glass को तो वैसे भी कुछ नहीं होगा आगे हमारे पास है Digital Crown Button, Microphone और Left Side में यहाँ पे Action Button है जो International Orange Color में है और यह है Dual Speakers और यहाँ पे अब हम Alpine Band को लगा देते हैं जो काफी Simple है आपको Locking Sound देखने को मिलेगा और इसे बहना भी उतना ही आसान है Connect करने के लिए Simply अपने Apple Watch को On कर लो और अपने iPhone को Watch के नस्दीक ले कर जाओ उसके बाद अपने iPhone से अपनी Apple Watch को Scan कर लो यही तो खास बात होती है Apple Products की आपको जादा कुछ करना नहीं पड़ता सबसे इंटरेसिंग चीज़ के अगर बात करें तो Crown Button को Scroll करने पे यह Black and Red Form में चली जाती है और मान लो आप कहीं Low Lightning में हो या फिर कहीं जंगल में हो या फिर कहीं अंधेरे में हो तो यह डिस्पले आपके बड़े काम आने वाली है प्राइस की अगर बात करें तो आप कोई भी बैंड के साथ इसे पर्चिस कर लो 89,900 ही रहेगी भाई